Welcome traders. <clears throat> सो जैसे मैंने टेलीग्राम चैनल पे एक मिड डे अपडेट भेजा था वो तो उसका देख लेते हैं क्या हुआ। सो, हमने कुछ ये वाला यहाँ पे ट्रेंड लाइन बना दिया था और हमने बोला था कि जब भी इसको क्रॉस हो जाएगा तभी हमको लॉन्ग करना है और अगर शॉर्ट करना भी पड़े तो हम सेवनटीन सिक्स एटी के नीचे जाएगा तभी उसको शॉर्ट करेंगे या फिर ये ट्रेंड लाइन से जब प्राइस रिजेक्ट होगा तभी उसको शॉर्ट करेंगे। तो अगर आप देखोगे कि मार्केट ने पूरा आपका पेशेंस टेस्ट करने के बाद में यही ट्रेंड लाइन से आपको प्रॉपर रिवर्सल एक्शन बना के किया है। अगर आप इसको बार चार्ट्स में देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ये वाला जो बना है this is my favourite pattern, the three bar pattern, और वहाँ पे आपका शॉर्ट इजीली आप इसको ट्रेड कर सकते थे या फिर 680 के नीचे भी कर सकते थे तो इजीली आपको कुछ पॉइंट्स मिल जाते, मिल सकते थे। तो हमारा ये वाला व्यू बराबर हुआ और हमको लॉन्ग करना था जैसे ही ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता एंड uh, तीन बजे की बाद this was your three P M candle. Three P M candle ने जैसे ही इसके ऊपर क्लोज किया, बस आपको इसके ऊपर यहाँ पे एंट्री लेके जहाँ पे हमने ये ब्रेकआउट किया है वहाँ पे एसएल रख के इजीली इसको राइड कर सकते थे। हमने डिस्कशन जैसे किया था एग्जैक्टली nifty वैसे ही प्ले आउट हुआ। द ओनली थिंग इज हमने जब भी डिस्कस किया था तभी शायद हम यहाँ पे कहीं पे थे, I think in this area और इन दिस एरिया, मुझे टाइम याद नहीं है, बट यहाँ पे या यहाँ पे कहीं पे थे। उसके बाद में ये पूरा टाइम आपका पेशेंस टेस्ट हुआ है। अगर आपने ये टाइम में पेशेंटली मार्केट को वेट किया है तो pat your back, you have done a very good job with that. अगर मैं इसको देखूँ nifty को, banknifty को, तो हम जब भी यहाँ पे वीडियो बना रहे थे समवेयर अराउंड ये जोन में, तभी ये ऊपर जाने का हमने ये डिस्कशन भी किया था कि हमको ये लेवल के ऊपर जाएगा उसके बाद ही हमको बाई करना है। So if I put a horizontal line over there तो हमारा ये वाला लेवल था 41,345 का। हमको इसके ऊपर जब भी प्राइस सस्टेन करेगा तभी देखना है। यहाँ पे टच किया लेकिन क्लोज नहीं कर पाया। जब भी हम सस्टेन बोलते हैं ना तो वन और टू बार्स फाइव मिनट्स का क्लोज हमको मिले तो वहाँ पे ज़्यादा बेटर होता है आपको वो ट्रेड पिक करने के लिए। फिर यहाँ से नीचे गया, नीचे जाने के बाद एग्जैक्टली यहाँ पे सपोर्ट ढूंढने का कोशिश हुआ। ये सपोर्ट आया कहाँ से? अगर आप इसको पीछे देखोगे तो ये वही एरिया है जहाँ पे ये कल के दिन रुका था, फिर ब्रेकआउट करके ब्रेकडाउन किया था, राइट। तो सिंस ये एरिया काफ़ी टाइम यहाँ पे एक्टिव था, यही एक्टिविटी आपको आज यहाँ पे भी दिखना, दिखना है, बिकॉज आपका निफ-, banknifty स्ट्रॉन्ग, तो स्ट्रॉन्ग स्टॉक हमेशा सपोर्ट ढूंढने का ही कोशिश करेगा।
सपोर्ट लेने के बाद में ये इमीडिएटली सीधा ऊपर गया, वही जोन पे गया। यहाँ पे मे भी आपको थोड़ा कंफ्यूजन किया रहेगा, बट जब भी आपका एक पाँच मिनट का बार वो लेवल के आसपास क्लोज हो रहा है और उसको फॉलो थ्रू नहीं मिल रहा है नेक्स्ट बार में, नेक्स्ट बार में आपको एक हायर क्लोज नहीं मिल रहा है, तो बेटर है ऐसे टाइम पे चुपचाप ट्रेड से एग्जिट कर जाओ। फर्स्ट पुल बैक पे जब भी फिर ऐसा जब भी होगा तो रिटेस्ट करके जाएगा, तभी आप यहाँ पे कहीं पे उसको पिक करो, वो ज़्यादा बेटर अपॉर्चुनिटी होता है। यहाँ पे नीचे से एक आ रहा था, सिंस वो ऊपर नहीं जा पा रहा था और अब इसके पास स्पेस कम हो रहा था, तो इस टाइप का कुछ आप एक पीओएस बना के उसका ब्रेकडाउन इजीली टेस्ट कर सकते थे फॉर the day लो का टारगेट, तो वो भी एक अच्छे से प्ले आउट हुआ। हमको सिंपल था कि जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगा, 41 345 के ऊपर नहीं जाएगा, तब तक हमको लॉन्ग नहीं करना है, एंड ये अभी तक गया नहीं है। तो जैसे सोचा था वैसे ही आपका banknifty भी प्ले आउट हुआ। So all set is done. अब देखते हैं कल के लिए क्या होगा। So let's start with the US market. तो यूएस मार्केट भी देखोगे अगर आप, तो यहाँ पे ये एक लोग डबल बॉटम बना के निकला हुआ है, राइट। इसका जो डबल बॉटम का नेकलाइन आएगा वो कहीं यहाँ पे आएगा, ये उसको क्रॉस किया है और यहाँ पे अभी तक ये ब्रेकडाउन वापस नहीं किया है। जब तक ये ब्रेकडाउन नहीं करता है तब तक हम इसको ब्रेकआउट ही समझेंगे। तो हमको क्या देखना है कि जो ये वाला बार का हमारा क्लोज था, let's mark this, right, let's mark it as white colour. तो ये आता है हमारा 3790। जब तक 3790 के नीचे हमको एक daily क्लोज नहीं मिलता तब तक हम ये ब्रेकआउट हुआ है ऐसे ही समझेंगे। जस्ट इन केस जिस दिन हमको थर्टी एट, थर्टी सेवन नाइन्टी के नीचे एक daily क्लोज मिल गया, फिर हम बोलेंगे कि हमारा जो आ, ये है that is S N P five hundred, वो इस टाइप के किसी रेंज में जाके फंस रहा है एंड यहाँ पे ऊपर फेक आउट शेक आउट किया है। ओके, अभी फ़िलहाल वो कुछ नहीं है तो हम उसकी बात नहीं करेंगे। ऊपर से ये ट्रेंड लाइन आ रहा है, ट्रेंड लाइन के पास में पहुँचने के बाद में इन अ बेरिश ट्रेंड इसको ऊपर ब्रेकआउट करने के पहले एक एब्जॉर्प्शन ऑफ सप्लाई के प्रोसेस से जाना होगा। एक लो volume एक्टिविटी जहाँ पे हर बार ये ऊपर जाएगा सेलर्स आ जाएंगे, हर बार ऊपर जाएगा सेलर्स आ जाएंगे। अगर आप इसका इंट्राडे चार्ट्स निकाल के देखोगे, which I will show you in a bit, आपको वही चीज़ दिखेगा। तो ये अभी एक एब्जॉर्प्शन ऑफ सप्लाई में है, मे बी एक दो दिन और, और इवेंचुअली इसको ये वाला ट्रेंड लाइन ब्रेक करना है। अल्सो यहाँ पे हम एक वीकली टाइम फ्रेम पे भी जाते हैं, आपको दिखेगा कि यहाँ पे ये वीकली टाइम फ्रेम का भी एक लाइन आ रहा है, ये ब्रेकडाउन रिटेस्ट का भी सिचुएशन बन रहा है।
on the weekly time frame, but since यहाँ पे एक एसओटी बना हुआ है तो हम बोलेंगे कि ये रिटेस्ट नहीं है, ये वापस अपने इसको रिक्लेम कर जाएगा। तो सिंस वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे है, वो वीकली ट्रेंड लाइन भी खड़ा हुआ है, तो ये यहाँ पे आके कॉन्फ्लुएंस जोन क्रिएट कर रहा है। तो you know उसकी वजह से भी सेलिंग होगा, ये ट्रेंड लाइन की वजह से भी सेलिंग होगा, यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस एरिया बन रहा है उसका भी सेलिंग होगा। तो इतना सारा सेलिंग को एब्जॉर्ब करना ज़रूरी है। अच्छा, अभी आप यहाँ पे आर्ग्यू कर सकते हो कि सर बट अगर ये सेलिंग है तो ये क्या नीचे नहीं जा सकता? डेफिनेटली अगर आपको तीन तीन जगह का कॉन्फ्लुएंस मिल रहा है, तीन तीन सेलर्स का कॉन्फ्लुएंस मिल रहा है, तो नीचे डेफिनेटली जा सकता है। बट क्वेश्चन इज क्या वो सेलर्स में दम है? So if we go on lower time frames, let's say इसके लिए 60 मिनट्स देखते हैं। Normally I do not see 60 minutes, but इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए देखते हैं। जब भी ये ऊपर जा रहा है, जिस टाइप का सेलिंग आ रहा है, you do not see any kind of volume activity in this one, right. यहाँ पे दिख नहीं रहा है, और 15 मिनट नीचे जाके देखते हैं शायद volume ज़्यादा दिख जाए। यस, देखो यहाँ पे सेलिंग आया, सेलिंग आने के बाद volume आपके ओवरऑल कम होने चालू हो गए। यहाँ से भी सेलिंग आया, आपके volume कहीं भी स्पाइक नहीं हुए। आप अगर देखोगे तो ये जो मूव आया है आपके यहाँ पे volume प्रीवियस प्राइस एक्शन से ज़्यादा स्पाइक नहीं हुए हैं। यहाँ पे भी सेलिंग आया तो यहाँ पे हमको volume दिख रहा है, बट आज इनका जीडीपी नंबर आने वाला है तो उसके वजह से थोड़ा बहुत पोजीशन एडजस्ट करना पड़ेगा। जो हाईली लेवरेज लोग हैं वो लोग अपना पोजीशन कम करेंगे, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ रही, सम, मतलब समझ के चलना होगा। दूसरा चीज़, ये जो छोटा सा एक स्विंग चल रहा है, राइट, तो इस तरह से भी इसको देख सकते हो कि ये इसके नीचे तो गया है, बट क्या इसने ये वाला जो लास्ट सपोर्ट बना के रखा हुआ है, क्या ये लास्ट सपोर्ट को अभी तक इसने क्रॉस किया है? अगर ये लास्ट सपोर्ट यहाँ पे होल्ड कर जाता है तो इसके पास अच्छा चांस है बाउंस करने का, राइट। बट सिंस एक डेटा आने वाला है एंड और आने वाला है, और अगर इसको ऊपर जाना है तो ऊपर जाने के लिए सबसे पहले सेलर्स को ट्रैप करना ज़रूरी है। तो that's why I am expecting कि शायद ये एक बार नीचे आके टर्न करे तो किस तरह होगा वो हमको प्ले आउट का कैसे होगा वो हमको यहाँ पे समझना है। दूसरा चीज़, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक वाई शेप चैनल बना हुआ है। You know, हम जब भी पी बी पी में चैनल फॉलो करते हैं तो we have two types of channel, A shape channel, Y shape channel. ये एक वाई शेप चैनल बना हुआ है और वाई शेप चैनल को अगर आप देखोगे तो इसका फिफ्थ टच कंप्लीट है and that too by forming an SOT। जैसे ही ये पीओएस ब्रेक होगा हमारे अपसाइड टारगेट्स खुल जाएंगे, राइट, क्योंकि चैनल ब्रेकआउट फिर एमिनेंट है, फिर it's just the matter of time जब वो चैनल का ब्रेक करेगा। तो एक बड़ा रैली एक्सपेक्टेड है on the break of this POS basically, right. तो एक यूएस जो है अभी एक बहुत क्रूशियल मोड पे है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे कंसोलिडेट करके फिर ब्रेकआउट करे वो काफ़ी अच्छा होगा, या फिर यहाँ पे रिजेक्शन भी होना है तो कंसोलिडेट होके रिजेक्शन हो, सो that हम वहाँ पे श्योर रहेंगे कि जो हमारा, आ, यहाँ पे ये ऐसे नीचे जब भी सपोज एग्जांपल यहाँ से ऊपर जाके अगर ये नीचे जा रहा है तो फिर हमको वो टेंशन हमेशा रहेगा कि ये पुल बैक करके नीचे जाएगा या पुल बैक करके ऊपर जाएगा, राइट। बट अगर यहाँ पे ये कंसोलिडेट करके नीचे जाएगा तो ये जो यहाँ पे बेस बनता है वो बेस का हाई आपको एसएल रहेगा, मतलब आपको पता है कि ये अभी ख़राब हो चुका है, तो you do not like अगर वो पुल बैक में भी जा रहा है तो आप उसको सेल करोगे। एंड यूएस को हम क्यों ट्रैक करते हैं? क्योंकि यूएस मार्केट की वजह से ही हमारे मार्केट्स में gap up and gap down होते हैं, और अगर एक बार आप यूएस मार्केट का ट्रेंड ठीक से पकड़ लोगे तो फिर आपको हमारे इंडियन मार्केट्स के gap up and gap up and gap down का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब आते हैं हमारे nifty के तरफ। सो nifty का अगर मैं डेली चार्ट यहाँ पे लगा दूँ तो आपको समझेगा। ये वाला चार्ट मैंने भी एक पोस्ट किया हुआ है कल, आपको शाम को टेलीग्राम चैनल पे, ट्विटर पे दोनों पे मिल जाएगा। यहाँ पे मेरा ये है क्रिटिकल लेवल। जो लोग पहले से फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि जब भी क्रिटिकल लेवल आता है तो वहाँ पे हम सिर्फ इसको एक रेफरेंस की तरह देखते हैं। आ, यहाँ पे हम कोई एक्शन नहीं करते हैं, सिर्फ इसको मॉनिटर करते हैं कि किस तरह हो रहा है। क्रिटिकल लेवल आने के बाद में प्राइस वहाँ पे तीन दिन रुका है, this is a very good sign. अगर आप देखोगे जो ये मूव चालू हुआ है, राइट, ये पहला मूव डिप किया, उसके बाद कंसोलिडेशन, फिर ऊपर गया दो दिन का कंसोलिडेशन, फिर ऊपर गया चार दिन का कंसोलिडेशन, फिर ऊपर गया, और ये जब जब भी ऊपर गया है ये गैप के साथ ही ऊपर गया। अगर इसको लास्ट लेग अपना पूरा करना है तो इसको पूरा डिस्टेंस ट्रैवल करते हुए जाना होगा, इसको गैप नहीं छोड़ना पड़ेगा, राइट। नहीं तो फिर आ, आपको थोड़ा गैप थियोरी के हिसाब से you will miss the exhaustion gap जो कंफर्म करेगा आपको, राइट। तो यहाँ से इवेंचुअली जब भी हम 17815 के ऊपर डेली क्लोज करने का चालू कर देंगे, my expected targets are 18,025 से 50 का जोन, ये मेरे एक्सपेक्टेड टारगेट हैं। फिर यहाँ से दो सिनेरियोज, सपोज मेरा प्राइस यहाँ पे पहुँच गया तो इसके बाद क्या, इसके बाद अगर प्राइस डायरेक्टली हमारे नेक्स्ट टारगेट की तरफ जाता है 18,350 से 75 का जोन, ये अपने मार्केट के लिए बहुत ख़राब है। हम सीधा सीधा वीकली टाइम फ्रेम का <clears throat> वीकली टाइम फ्रेम का डबल टॉप ट्रिगर करवा देंगे, विच इज़ नॉट गुड. और डबल टॉप का जितना ये डिस्टेंस है उतना ही अगर मैं नीचे लूँ तो बहुत बड़े टारगेट्स आ जाएँगे, which we do not want to see. इसलिए अगर हमको मार्केट को ट्रेंड, ट्रेंड अप में ही रखना है तो हमको क्या करना है, हमको सबसे पहले जाके ये टारगेट के आसपास से रिट्रेसमेंट करनी है। यहाँ से हमको जाना है रिट्रेसमेंट के लिए। अभी जो रिट्रेसमेंट होगा ये सिचुएशन में, जिस, जिस हिसाब का सेटअप बना हुआ है वो सिचुएशन में आपका retracement normally ABC pull back method के हिसाब से होता है। This is one of the setups which we follow. तो आप इसको समझ लो कि one leg, one legged, uh, pull back वाला सेटअप रहेगा, फिर यहाँ पे फिर से बेस बनेगा और फिर अपने ऊपर के टारगेट्स के लिए जाएगा। अभी ये बेस कहाँ बनता है, यहाँ बनता है कि ये बेस यहाँ पे बनता है, you know ऐसे कुछ बनता है कि ऐसे कुछ बनता है। बेस्ड ऑन that उसका लेवल कहाँ पे है, हम हमारे ऊपर के टारगेट्स निकालेंगे, तब तक हमको वेट करना है।
जो मेरे लिए रिट्रेसमेंट जोन आ रहा है कि हाँ हम यहाँ से यहाँ तक पहुँचे, this will be my rally, तो इसका मुझे रिट्रेसमेंट जो जोन चाहिए 17,500 से, आ, ये एक्चुअली थोड़ा सा टाइपो है यहाँ पे, this should be 17,500 से 17,625 का जोन, 17,500 से 17,625 का जोन। तो ये रिट्रेसमेंट जोन तक पहुंच के फिर हम नया रैली चालू करेंगे। जो होना चाहिए, अगर हम यहाँ पे जैसे मैं सोच रहा हूँ, जैसे मेरा प्लान है कि ये ऊपर जाए ये नीचे आए, तो जब भी हम यहाँ पे नीचे पहुँचेंगे तो वो वाला एरिया मेरे को मिलना चाहिए समवेयर अराउंड, अ, सेवेंथ से नाइन्थ नवंबर तक, ठीक है। तो देखते हैं कैसे है। अभी अगर मैं देखूँ कि this was my last swing high, यहाँ से अगर मैं देखूँ एक volume प्रोफाइल बना के तो एग्जैक्ट नाइस बेस फॉर्मेशन किया है इन दिस एरिया, राइट। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। दूसरा देखोगे तो यहाँ पे एक अच्छा कंसोलिडेशन किया है और प्राइस अभी उसके ऊपर निकला है। आपको याद होगा तो मैंने ये चीज़ पहले भी बताया है कि किसी भी रेजिस्टेंस को, प्राइस को ब्रेक करना है तो वो यहाँ पे आके कंसोलिडेट करके ब्रेक कर सकता है या फिर यहाँ पे आके ऐसे ब्रेक करेगा। इन दोनों केसेस में इन दोनों चीज़ों को जो कंसोलिडेट होता है हम इसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन ऑफ सप्लाई के कंडीशंस, अगर वो volume से मैच होते हैं तो। सो यहाँ पे अभी मैं थोड़ी देर पहले वही बात करता कि एब्जॉर्प्शन ऑफ सप्लाई है तो ऊपर जाना चाहिए करके। सो यूएस में भी हमको वही चीज़ दिख रहा है, यहाँ पे भी हमको वही चीज़ दिख रहा है। एंड दूसरा, अगर मैं ये पर्टिकुलर हाई से एक एंकर्ड वीवैप निकाल लूँ तो प्राइस अभी मेरा एंकर्ड वीवैप के ऊपर ही चल रहा है। मेरा जो एंकर्ड वीवैप है वो 464 के आसपास है, which is very close to your retracement zone. So अगर हम यहाँ से डिप भी करते हैं तो वो एंकर्ड वीवैप से बाउंस करने के चांसेस हमको ऐसे भी ज़्यादा होता है। तो जो volume का थियरी है या एंकर्ड वीवैप का थियरी है, वो थियरी भी कहीं ना कहीं यहाँ पे वैलिड होते हुए हमको दिख रहा है। अभी अगर मैं इसको 15 मिनट टाइम फ्रेम पे बार बाय बार एनालिसिस करके देखने का कोशिश करूँ तो हमको दिखेगा आज, यहाँ पे इसको मैं लॉग स्केल डाल देता हूँ सो that volume क्लियरली दिखे। हमको दिखेगा आज ये पर्टिकुलर बार, इसका जो ड्यूरिंग द डे अगर आप देखोगे तो इसका volume was considerably, considerably high. ये बार आने के बाद इसको डाउन साइड फॉलो थ्रू लेने को बहुत टाइम लगा, राइट। और ब्रेक किसने किया? ये वाली बार ने किया। अभी अगर आप देखोगे तो ये जो ब्रेकडाउन बार का volume है ये कम है, राइट। और, अ, स्प्रेड वाइज भी देखोगे तो जो पॉइंट volume रिलेशनशिप होता है वहाँ पे भी ये कम है, मतलब ये कम volume से नीचे जा रहा है, राइट। आपको wyckoff के अगर आप बेसिक प्रिंसिपल फॉलो करते हो तो कोई भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने के लिए हमको इक्वल या हायर अमाउंट ऑफ volume चाहिए, वो यहाँ पे जस्टिफाई नहीं हो रहा है। और उसके बाद आप देखते हो ये नीचे गया, found a support at yesterday's low, Inside bar and 3 PM reversal, right. तो this shows, this clearly shows कि कहीं ना कहीं अभी भी मार्केट में जो है वो वीक सेलर्स एक्टिव है, राइट। अभी वीक सेलर्स है मतलब डेफिनेटली हम पुट सेल करके काम कर सकते हैं, but we are an momentum traders, और हम मोमेंटम ट्रेडर्स हैं मतलब हम एक तो futures में ट्रेड करेंगे या ऑप्शन बाइंग ट्रेड करेंगे, right. We do not, uh, fear the speed basically. So अभी हमको क्या चाहिए, क्या वीक सेलर है तो क्या हम वीक सेलर के साथ बाय कर सकते हैं? तो आंसर इज नो। आपको स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने के लिए आपको चाहिए स्ट्रॉन्ग बायर्स। क्या आपको अभी भी स्ट्रॉन्ग बायर्स का साइन दिखा है? नहीं। ये जो आया था, आप इसको ऐसे सोचो कि जो नीचे से बाउंस आया था तीन सवा तीन बजे के आसपास का, आप उसको ऐसे सोचो कि ये एक मंथली एक्सपायरी का शॉर्ट कवरिंग रैली है या मंथली एक्सपायरी का पोजिशनल एडजस्टमेंट रैली है, उससे ज़्यादा ये कुछ नहीं है। Okay, now coming back to the banknifty. तो banknifty को अगर हम देखेंगे तो banknifty जो अपना यहाँ का ये कंसोलिडेशन रेजिस्टेंस बना हुआ था, ये रेजिस्टेंस के पास ही रुका हुआ है। मैंने अभी थोड़े देर पहले एक्सप्लेन किया कि किसी भी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के पहले अगर प्राइस कंसोलिडेट करता है और volume कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो हम उसको एब्जॉर्प्शन ऑफ सप्लाई की तरह देख सकते हैं। ये एग्जैक्टली वही सिचुएशन में है ये, और एक दो दिन रुक के eventually it has to move up somewhere. Okay, so कब ब्रेक होता है बस उसी का हम वेट करेंगे। It's a very strong piece. और यहाँ पे अननेसेसरीली ये सोच के मतलब नहीं है कि यहाँ पे you know banknifty can go and make this double top. नहीं, अगर आप ये टॉप का और ये टॉप का volume कंडीशंस देखोगे तो अभी फ़िलहाल तो volume कंडीशंस मैच नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे कोई एक दो अजीब बार बन गया जो हमको नहीं चाहिए और उसका volume चेंज हो गया तो कंडीशन कैन चेंज, बिकॉज अभी भी हम टॉप लगा रहे हैं। अगर टॉप लगाना है तो कुछ volume कंडीशंस बन के वो करेगा। अभी आज के बार के हिसाब से जितना यहाँ पे volume सिचुएशंस बना है उसके हिसाब से लुक्स लाइक ये ऊपर जाने को ही आ, रेडी है, तो अननेसेसरी यहाँ पे शॉर्ट करके कोई सेंस नहीं है। और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो nice base formation, base formation के बाद ऊपर, ऊपर से फिर एक छोटा सा you know consider this as a gap filling thing, फिर यहाँ से ये फिर से ऊपर, राइट, और कंटिन्यूसली यहाँ पे आके रुका हुआ है। इसमें दिवाली का बार दिख नहीं रहा होगा, दैट्स ओके। और दूसरा चीज़, ये रुका कहाँ पे है ये देख रहे हो, यहाँ पे भी आपको एक हाई volume नोड मिल रहा है जहाँ पे वो हो रहा है। तो यहाँ पे बेसिकली जो सप्लाई प्रेजेंट है वो सप्लाई को ये एब्जॉर्ब कर रहा है एंड वॉल्यूम्स पिकअप नहीं हो रहे। This is the futures chart. Okay, ये आपका स्पॉट चार्ट जहाँ पे आपको, अ, ये भी दिख रहा होगा। So on weekly time frame if you check, तो वीकली टाइम फ्रेम पे ये जो बड़ा वाला एक रेंज बना हुआ है, right, banknifty is trying to break that range out. और ये वाला जो जोन है this is your perfect LPS का location, right, last point of support 38,000 का जोन।
<coughs> इससे बेस्ट चार्ट हम नहीं देख सकते हैं और होना भी नहीं चाहिए। So all in all banknifty look strong. इसको intraday पर से भी शॉर्ट करते हो तो ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए और नॉर्मली शॉर्ट करना ही नहीं चाहिए। अगर banknifty वीक है मतलब nifty भी वीक होगा और nifty वीक है तो वहाँ पे शॉर्ट करके हमको ज़्यादा पैसा मिल सकता है। सो आई होप आपको इन ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं, कैसे चल रहे हैं वो समझ में आ गए होंगे। अभी अगर मैं देखूँ कल के लिए कि कल के लिए what to expect from the market, simply ये लेवल को मॉनिटर करते रहना है nifty में 7815। जैसे ही 7815 के ऊपर आपको प्राइस सस्टेन होते हुए दिखता है, simply try to look to buy. ठीक है, आपको शॉर्ट करना है तो शॉर्ट कहाँ करोगे? सो देखो, शॉर्ट करने के लिए हमको चाहिए होगा कोई ना कोई सपोर्ट और ये हमारा सपोर्ट है। तो अगर मैं कहीं से भी इसको शॉर्ट कर रहा हूँ तो ये मेरा डाउनसाइड टारगेट होगा। अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ये वाला लो ब्रेक होता है, 21 अक्टूबर का डे लो ब्रेक होता है, तो उसी के बाद में मैं पोजिशनल शॉर्ट देखूँगा। वरना क्या है, ये यहाँ से नीचे आएगा, नीचे से ये टारगेट हिट करेगा, यहाँ पे कंसोलिडेट करके बाउंस करेगा और फिर अपने नए टारगेट्स के लिए जाएगा, राइट। तो शॉर्टिंग के लिए इसको उस तरह से देखो, intraday बेट लेने का, छोटे टाइम फ्रेम का बेट लेने का, छोटे टाइम फ्रेम पे ही ख़त्म करने का। वेयर एज banknifty, ये जो हमारा कल का फर्स्ट थर्टी मिनट्स का बार है, हम अभी तक उसके बाहर नहीं निकले हैं। एंड इफ़ यू नोटिस, कल का डे हाई आज का डे हाई सेम है, जो कि आता है आपका <clears throat> हम्म, जो कि आपका आता है 41511 के ऊपर। तो जैसे ही हम 41500 के ऊपर सस्टेन करना चालू कर देंगे इन banknifty, आ, ये एक अच्छा मूव हमको दे सकता है। कुछ नहीं तो भी मिनिमम में मिनिमम हमारा जो यहाँ पे ये लो बनता है, right, somewhere around this area, ये है आपका थर्टी फोर्टी वन थाउजेंड से फोर्टी वन फाइव हंड्रेड, तो हम फोर्टी टू थाउजेंड के टारगेट्स के लिए इसमें चल सकते हैं 500 पॉइंट के लिए। ये intraday की बात कर रहा हूँ। और ऊपर जाते हैं तो अकॉर्डिंगली आप nifty को देख के वहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे मेरा एक टारगेट था, टारगेट के बाद में यहाँ पे instead of going for price correction, nifty banknifty गया है टाइम करेक्शन के लिए। This is basically a sign of strength, और जिसमें स्ट्रेंथ इतना ज़्यादा है कि वो पुल बैक के लिए भी नहीं जाना चाहता, वो टाइम करेक्शन कर रहा है, उसको तो डेफिनेटली शॉर्ट अभी नहीं करना चाहिए। जब भी चार्ट ख़राब हो जाएँगे उसके बाद ही करना चाहिए। यहाँ से आप ये वाला ट्रेंड लाइन भी फॉलो कर सकते हो। The day this trend line breaks, उसके बाद ही ब्रेक होने के बाद daily क्लोज आने के बाद में हम banknifty को शॉर्टिंग के लिए देखेंगे, तब तक उसको शॉर्टिंग के लिए हमको नहीं देखना चाहिए।
सो, अभी आज इवेंट है यूएस मार्केट में जीडीपी डेटा एंड ऑल आने वाला है, कैसे आएगा क्या आएगा, अगर गवर्नमेंट कंपोनेंट उसमें बढ़ा हुआ मिला हमको GDP positive and government component ज़्यादा आया है, गवर्नमेंट कंपोनेंट का गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जो होता है उसका कंपोनेंट अगर ज़्यादा आया तो मार्केट उसको नेगेटिव ले लेगा। जीडीपी में एक इन्वेस्टमेंट कंपोनेंट भी होता है, अगर इन्वे डोमेस्टिक अपना इन्वेस्टमेंट कंपोनेंट्स भी आपका ज़्यादा आ रहा है तो मार्केट उसको एक पॉजिटिव के टर्म्स में देगा। जिस हिसाब से मेरा एक्सपेक्टेशन है, मुझे मतलब जो मेरा कैलकुलेशन है, मेरा जजमेंट है, मुझे लगता है वो दोनों भी ज़्यादा ही आएंगे, बट इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट कंपोनेंट थोड़ा ज़्यादा रहेगा गवर्नमेंट कंपोनेंट से। सो आपका पॉजिटिव, अ, ड्रिवन होना चाहिए, राइट। बट अभी कैसे प्ले आउट होगा, क्या प्ले आउट होगा, that we have to see. मैंने आज टेलीग्राम चैनल पे बोला था कि जो रिस्की ट्रेडर है वो पुट्स लेके जा सकते हैं। पुट्स लेके जाने का रीज़न इतना ही है कि अगर मैं यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग एडजस्टमेंट करता हूँ तो नॉर्मली मार्केट उसके पास में ओपन होके जाना चाहिए, बस that was the only logic. And साथ में जीडीपी का, यूएस का जीडीपी डेटा भी है, तो वहाँ पे भी कुछ भी हो सकता है, इसके लिए हम देंगे। लेकिन मैंने साथ में ये भी बोला है कि ये एक खतरों के खिलाड़ी वालों के लिए, रिस्की ट्रेडर्स के लिए है। तो और बाद में एक्सप्लेनेशन भी दिया है कि जीडीपी डेटा है, हम ये पर्टिकुलर हफ्ते में दो ही दिन हुए हैं जहाँ पे हिले नहीं है और एक दिन बाकी है, तो शायद एक बड़ा ट्रेंड है हम बना सकते हैं, ऊपर या नीचे कहीं भी हो तो लाइव मार्केट में आके खेलना चाहिए। तो ये सारा अपडेट्स मैंने टेलीग्राम चैनल पे डाला हुआ है। I am more active on Telegram channel, uh, than on Twitter, तो वहाँ से आप, आ, मुझे वो टेलीग्राम चैनल फॉलो करके आप intraday में अपडेट्स ले सकते हो और वहाँ पे कमेंट्स में क्वेश्चन भी पूछ सकते हो अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो। सो, आज के लिए ये वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care of yourselves.